नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस नए और फ्रेश वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दाद खाज खुजली और दिनाय का ऐसा रामबाण इलाज जिसके इस्तेमाल से आप वर्षों पुराने दाद खाज खुजली को मात्र दो से तीन दिनों में जड़ से ख़त्म कर पाएंगे और वहाँ की त्वचा को फिर से पहले जैसे सॉफ्ट और कोमल कर पाएंगे। दोस्तों, आप सभी जानते हैं दाद खाज खुजली की समस्या सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि दोस्तों सर्दियों में लोग स्नान बहुत ही कम करते हैं, इसके साथ साथ अपने शरीर की सफाई बहुत ही कम रखते हैं, जिसकी वजह से मैल कहीं भी ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है और वहाँ पे पसीना बाहर नहीं निकल पाता है, जिस वजह से वहाँ पे दाद खाज खुजली और दिनाय की समस्या हो जाती है। और फ्रेंड्स, बहुत सारे दवाओं के इस्तेमाल करने के बावजूद भी यह समस्या जड़ से ख़त्म नहीं हो पाती है। कभी-कभी यह समस्या ख़त्म हो जाती है, फिर से कुछ दिनों के बाद पनप जाती है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से आपकी दाद खाज खुजली की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप शुरू से लेकर आखिर तक अवश्य बने रहें। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बगल में आए हुए घंटी को अवश्य दबाएँ, जिससे कि फ्रेंड्स मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप सभी तक बहुत ही तेज़ी से पहुंच जाया करेंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं नुस्खे की ओर। दोस्तों, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले लेनी होती है वह फ्रेंड्स ये तेल। दोस्तों, ये तेल है सरसों का, जो कि दोस्तों आपके दाद खाज खुजली पर हुए बैक्टीरिया को काफ़ी तेज़ी से मारने में सक्षम है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से दाद खाज खुजली के बैक्टीरिया बहुत ही तेज़ी से कमज़ोर होने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको इसमें लगभग एक चम्मच की मात्रा में ये सरसों का तेल ले लेना होता है। और फ्रेंड्स, इसके बाद आप इस रेमेडी में दूसरी चीज़ लें, वह है फ्रेंड्स टर्मरिक पाउडर, यानी कि दोस्तों हल्दी पाउडर। दोस्तों, हल्दी में एंटी बैक्टीरियल गुण और एंटी फंगल गुण प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि आपके फंगल इन्फेक्शन को बहुत ही तेज़ी से कम करता है, दाद खाज खुजली को बहुत ही तेज़ी से कम करता है। तो फ्रेंड्स, आपको इसमें थोड़ी सी मात्रा में हल्दी ले लेनी होती है। और फ्रेंड्स, इसके बाद आपको इस रेमेडी में लेनी होती है वह फ्रेंड्स कपूर। दोस्तों, ये वही कपूर है जो पूजा में आरती के समय इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको इसमें दो कपूर को लेकर के और अपने हाथों से ही क्रश कर देना होता है। दोस्तों, ये बहुत ही आसानी से पाउडर के रूप में बदल जाता है। और फ्रेंड्स, इसके बाद आपको इन सारी चीज़ों को आपस में मिला देना होता है। दोस्तों, ये सारी चीज़ें आपके घर में हमेशा अवेलेबल रहती हैं, जिसके इस्तेमाल से आप दाद खाज खुजली जैसे भयानक समस्या से बहुत ही कम समय में निजात पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब आप इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे तो दोस्तों देख पा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त एक पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल करने से पहले आप अपने दाद खाज खुजली को हल्का गर्म पानी से वॉश कर दें और फ्रेंड्स उसके बाद आप इसे उस स्थान पे लगा दें और फ्रेंड्स लगाकर लगभग तब तक के लिए वैसा ही रखें जब तक ये पूरी तरह सूख न जाए। और फ्रेंड्स जब ये पूरी तरह सूख जाए तब आप इसे साफ पानी से वॉश कर लें और इस रेमेडी का ऐसा लगातार पाँच दिनों तक इस्तेमाल करें। मात्र पाँच दिनों के इस्तेमाल के बाद दोस्तों आप पाएंगे कि आपकी वर्षों पुरानी दाद खाज खुजली की समस्या काफ़ी तेज़ी से ख़त्म हो चुकी है।